रोले चैलेंजर्स बैंगलूरू ने विमेंस प्रीमियर लीग के सीजन टू के फाइनल में प्रवेश कर लिया है स्मृती मंथाना की कप्तानी वाली टीम ने पिसले साल की चैंपियन मुंबा इंडियन्स को पांच रन से हराया है बैंगलूरू की टीम पहली बार स्टूर्णामेंट के फाइनल में पहुंची टीम 17 मार्च को खिताबी मुकाबले में हॉम टीम दिल्ली कैपिटल्स का सामना करेगी नई दिल्ली के अरुन जेटले स्टेडिया में शुकरवार को खेले गए एलिमेनिटेड मुकाबले में बैंगलूरू ने टोर जीत कर पहले बल्लेबाजी की और 20 ओवर में 6 विकेट पर 135 रन बनाए मुंबई की टीम ने जवाब में 20 ओवर में 6 विकेट पर 130 रन ही बनाए बैंगलूरू के शुरुवाद खराब रही लेकिन एलिस पेडी ने 26 रन की अर्दी सत्र की अपारी खेल कर टीम को सम्मान जनक स्कोर तक पहुँचाया रिचागोश ने 14 रन बनाए जबकि मुंबई की ओर से हैली मैथ्यूज नेटली सीवा ब्रंट और साइका इशाक ने दो दो विकेट लिये